चलिए दोस्तों, बात करने वाले हैं Surya Roshni लिमिटेड के बारे में। स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है, टोटल मार्केट गिरता हुआ नजर आया है। अच्छी खासी गिरावट पूरे ही बाजार के अंदर इस समय देखने को मिल रही है। काफ़ी सारे शेयर्स इस समय नीचे के लेवल पर ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं, मार्केट अभी रनिंग में है। तो देखिए, जब बाजार गिरता है तो काफ़ी सारे निवेशक पैनिक में आ जाते हैं, लेकिन जो समझदार निवेशक होते हैं वो इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए नजर आते हैं और बाज़ार के अंदर जब ऊपर के लेवल देखने को मिलते हैं तो अच्छा खासा पैसा भी बनता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये कंपनी लगातार गिर रही है। पिछले अगर एक महीने की बात करें तो चौदह परसेंट से ज़्यादा की गिरावट आपको शेयर के अंदर देखने को मिली। इसी तरीके से छः महीने की बात करते हैं तो ये शेयर लगभग आठ सौ साठ रुपये से भी ऊपर के लेवल दिखाता हुआ नजर आया था और अक्टूबर के महीने में यानी कि चार अक्टूबर के आसपास ये स्टॉक आपको वहाँ पे दिखाई दे रहा था, वहाँ से लगातार इसके अंदर गिरावट देखने को मिली है। तो लगभग एक महीने से कुछ ज़्यादा वक्त हुआ है और शेयर के अंदर भयंकर गिरावट इस समय हम लोग को देखने को मिल चुकी है। तो अब आगे की रणनीति किस तरीके से बना के चलें कि इस कंपनी के अंदर हम लोग का अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आए। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि क्या करंट लेवल पर खरीदारी की जा सकती है या अभी और इंतजार करें, टोटल मार्केट गिर रहा है तो नीचे के लेवल पे हम लोग को ये मिले तो हम इसके अंदर खरीदारी कर सकें, अच्छा खासा मुनाफा बने। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले तो आपको यही बताना चाहूँगा कि कोई भी स्टॉक अगर उस कंपनी के फंडामेंटल मजबूत दिखाई दे रहे, हाल फिलहाल में जो इवेंट देखे गए हैं उनमें हम लोग को पॉजिटिवनेस देखने को मिली है, तो उस कंपनी के अंदर खरीदारी की जा सकती है। लेकिन खरीदारी करते वक्त आपको सिर्फ इतना ही ध्यान में रखना है कि अगर स्टॉक के अंदर और भी नीचे के लेवल देखने को मिलते हैं तो वापस से आपके पास में अमाउंट ज़रूर होना चाहिए क्वांटिटी ऐड करने के लिए। एक बेसिक रिव्यू इस कंपनी का आपके सामने रखना चाहूँगा। पाइप्स एक्सपोर्टर है ये company, largest GI pipes producer है ये कंपनी और सेकंड लार्जेस्ट लाइटिंग सेगमेंट के अंदर बेहतरीन रोल प्ले करती हुई नजर आ रही है। तो फिलहाल की डेट में तो बड़ी हलचल इस कंपनी के बिजनेस के अंदर देखने को मिल रही है। और यहाँ पे अगर एक बेसिक नॉलेज की बात करते हैं तो ऐसे नहीं कि हाल फिलहाल में ये कंपनी आई है, तो काफ़ी पुरानी कंपनी है। उन्नीस सौ तिहत्तर में ये कंपनी स्टैब्लिश हुई थी, तब से लेकर अब तक इस कंपनी के जो बिजनेस के अंदर उछाल देखने को मिला है वो लगातार जारी है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो खाली ऐसा नहीं कि इंडिया के अंदर ही इस कंपनी के माल एक्सपोर्ट हो रहे हैं, बाहर भी ये कंपनी अच्छा खासा पैसा अर्न करती हुई नजर आ रही है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि लाइटिंग और कंज्यूमर ड्यूरेबल सेगमेंट के अंदर ये कंपनी काम करती है। लगभग चौबीस परसेंट का रेवेन्यू इस कंपनी को वहाँ से जनरेट हो रहा है। लाइटिंग सेगमेंट की बात करें तो LED lamps, LED street lights, tube lights, conventional lamp का निर्माण ये कंपनी करती है। और अगर कंज्यूमर ड्यूरेबल सेगमेंट की बात करें तो कुछ प्रोडक्ट जैसे कि फैंस वगैरह, होम अप्लायंस ये कंपनी बनाती हुई दिखाई दे रही है। अब अगर इसके प्लांट की बात करें तो दो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं जो कि एक ग्वालियर के अंदर है जो कि मध्य प्रदेश में है और दूसरा है काशीपुर के अंदर जो कि उत्तराखंड के अंदर है। इसी तरीके से अगर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की बात करते हैं तो लगभग दो लाख पचास हज़ार रिटेल आउटलेट्स हैं इस कंपनी के और 2500 डीलर हैं इस कंपनी के इंडिया के अंदर। अब अगर दूसरे सेगमेंट की बात करें तो स्टील पाइप्स और स्ट्रिप्स सेगमेंट के अंदर ये कंपनी काम करती है। वहाँ से लगभग 76% का रेवेन्यू इस कंपनी को जनरेट हो रहा है। तो अच्छी खासी ग्रोथ इस कंपनी के अंदर वहाँ से दिखाई दे रही है। दूसरी बात यह है कि अगर इस कंपनी के डीलर्स की बात करें steel pipes and strips segment के अंदर तो लगभग 21,000 प्लस डीलर हैं इस कंपनी के और 250 प्लस डिस्ट्रीब्यूटर हैं इस कंपनी के। इंडिया के अंदर जो जगह हैं जैसे कि हरियाणा के अंदर माल एक्सपोर्ट होता है, मध्य प्रदेश के अंदर, गुजरात के अंदर, आंध्र प्रदेश के अंदर ये बराबर अपना माल एक्सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। अब कुछ मजबूत कस्टमर इस कंपनी के दिखाई दे रहे हैं जैसे कि IOCL, भेल, रिलायंस इंडस्ट्री। तो अभी फ़िलहाल की डेट में जो उपस्थिति देखने को मिली है तो दावेदारी मजबूत होती हुई नजर आ रही है। तो इन कंपनियों के साथ में जुड़ेगी तो कहीं ना कहीं मजबूती ही कंपनी के अंदर देखने को मिलेगी। अब देखिए ये तो बात हुई इंडिया की। अब बात करें अगर बाहर की तो बाहर से किस तरीके का सपोर्ट इस कंपनी को मिल रहा है तो लगभग 50 देशों में इस कंपनी का माल एक्सपोर्ट हो रहा है। तो प्रमुख रूप से मिडिल ईस्ट के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर और भी काफ़ी सारी कंट्री हैं। और अगर बाहर से देखें तो लगभग 28% का रेवेन्यू इसे कंपनी को वहाँ से जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है। तो अर्निंग बाहर से भी अच्छी खासी है और इंडिया से भी अच्छा खासा ये अर्न करती हुई नजर आ रही है। अब देखिए प्रोडक्ट वाइज बात करते हैं तो ये कंपनी कहाँ से किस प्रोडक्ट से कितना पैसा अर्न कर रही है। तो एलईडी की बात करते हैं तो लगभग 57% का रेवेन्यू इस कंपनी को जनरेट हो रहा है। कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की बात करते हैं तो 17% का, कन्वेंशनल्स की बात करें तो लगभग 22% का, और अगर पीवीसी की बात करें तो लगभग 4% का रेवेन्यू ये कंपनी वहाँ से जनरेट करती हुई नजर आ रही है। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर बाई पॉपुलेशन देखा जाए तो रूरल एरिया से लगभग 52% का अर्निंग इस कंपनी का हो रहा है। टीयर सेकंड की बात करें तो लगभग 32% का, और अगर मेट्रो सिटीज़ की बात करते हैं तो 16% के आसपास हम लोग को वहाँ से रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। तो अच्छी खासी कमाई है इस कंपनी को रूरल एरियाज से। दोस्तों अब बात करेंगे फ्यूचर की संभावनाओं के बारे में। तो यूके, सिंगापुर से अच्छा खासा एक्सपोर्ट ऑर्डर इस कंपनी को मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं फ्यूचर के अंदर ये सारी चीज़ें और भी बढ़ती हुई नजर आ सकती हैं। यहाँ पे अगर एपीआई पाइप्स की बात करें तो उसके अंदर भी हम लोग को तेजी देखने को मिल सकती है, डिमांड के अंदर लगातार तेजी देखने को मिल रही है। दोस्तों मार्केट वैल्यू की बात करते हैं तो 3175 करोड़ की ये कंपनी है। आरओसी, आरओई दोनों ही पॉजिटिव चल रही हैं। डिविडेंड ये कंपनी बराबर हम लोग को प्रोवाइड कराती हुई नजर आ रही है। फेस वैल्यू की बात करते हैं दस रुपये की है, तो फ्यूचर के अंदर संभावना है कि ये स्टॉक स्प्लिट भी होता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो स्टॉक के अंदर लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। स्टॉक का जो करंट प्राइस है वो 50 डेज़ के डीएमए से नीचे है और 50 डेज़ के डीएमए जो निकल कर आया है लगभग छः सौ बयालीस रुपये का। तो अगर किसी कारण से स्टॉक के अंदर ऊपर और भी उम्मीद की जाए तो छः सौ बयालीस रुपये का ये लेवल क्रॉस करना चाहिए, तब इसके अंदर और भी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। उससे पहले नहीं तो ये स्टॉक इसी रेंज के आसपास हम लोग को काम करता हुआ नजर आ सकता है, लगभग 528 नीचे और लगभग छः सौ बयालीस रुपये।
रुपये ऊपर की तरफ। इसी तरीके से अगर कंपनी के बैकग्राउंड के बारे में जानें तो कंपनी अपना डेप्ट कम करती हुई नजर आ रही है और अच्छे खासे क्वार्टर बीते हैं इस कंपनी के। रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले तीन सालों की देखें तो लगभग दस दशमलव पाँच पाँच परसेंट के आसपास निकल कर आ रही है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जो हलचल देखने को मिली, सेल्स बढ़ती हुई नजर आई, उन्नीस सौ छियालीस करोड़ के आसपास सेल्स निकल कर आई है इस बार क्यू टू के अंदर। पिछली बार लगभग चौदह सौ तिरपन करोड़ के आसपास दिखाई दे रही थी। खाली सेल्स ही नहीं, प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ नजर आया है, चौवालीस करोड़ के आसपास हो चुका है, जो कि पिछली बार लगभग सैंतीस करोड़ के आसपास निकल कर आया था। अब यहाँ पे अगर कंपनी की बैलेंस शीट के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि कंपनी के पास में रिजर्व्स लगभग तेरह सौ सड़सठ करोड़ के हैं, जो कि पिछली बार यानी कि मार्च दो हज़ार इक्कीस में तेरह सौ बारह करोड़ के थे। तो इसके अंदर तेज़ी देखने को मिल रही है। इससे पहले लगभग ग्यारह सौ पिचासी करोड़ के थे, उससे पहले एक हज़ार करोड़ के आसपास थे। तो लगातार रिजर्व्स बढ़ रहे हैं। और अगर डेट की बात करते हैं तो डेट के अंदर लगातार गिरावट देखने को मिल रही है, छः सौ छिहत्तर करोड़ के आसपास हो चुका है, जो कि पिछली बार लगभग सात सौ सत्रह करोड़ के आसपास निकल कर आया था। इसी तरीके से उससे पहले लगभग एक हज़ार नब्बे करोड़, उससे पहले ग्यारह सौ बानवे करोड़। देखिए लगातार डेट के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। और अगर अदर असेट की बात करते हैं तो वो भी मजबूत होते हुए नजर आ रहे हैं, तेजी देखने को मिल रही है। लगभग तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ के आसपास टोटल असेट इस कंपनी के पास में है। पिछली बार लगभग दो हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ के आसपास थे। तो तेजी बराबर इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पैटर्न्स की बात करते हैं तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्रमोटर्स की होल्डिंग लगभग 62.96% के आसपास है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कोई चेंज इसके अंदर नहीं दिखाई दे रहा है। एफ की बात करते हैं तो माल खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। डी की बात करते हैं तो बिकवाली देखने को मिल रही है। और अगर पब्लिक की होल्डिंग की बात करते हैं तो लगभग तीस दशमलव छः छः परसेंट के आसपास पब्लिक की होल्डिंग इस कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आ रही है। तो दोस्तों फ्यूचर का रास्ता तो साफ दिखाई दे रहा है कि कहीं ना कहीं ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे, जिस तरीके से कंपनी के फंडामेंटल निकल कर आ रहे हैं। अब देखिए स्टॉक मार्केट का नियम है, उठापटक तो देखने को मिलती रहती है, शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिली है तो कल कहीं ना कहीं रिकवरी भी इस कंपनी के अंदर देखने को जरूर मिलनी चाहिए। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat account open कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account open करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.